हेलो दोस्तों, स्वागत आपका आपके ही चैनल लास्ट एग्जाम Tricks पर, जिस पर आपको एकदम हर बार स्टिक न्यूज़ दी जाती है। तो देखिए, आज हम बात करने वाले हैं Delhi district court की। अगर आपने एग्जाम दिया है तो ये आपके लिए बहुत मतलब ज़रूरी खबर है। क्या है कि एसटीएफ आप सभी को पता है कि अट्ठाईस को जो एग्जाम हुआ था उसमें स्कैम हुआ था, बहुत बड़ा स्कैम हुआ था और उसकी जांच एसटीएफ कर रही थी, स्पेशल टास्क फोर्स, और उसमें एक बहुत बड़ा खुलासा हुआ है, तो वो देखिए आप। और उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आप चाहते हैं कि आपको एकदम स्टिक न्यूज़ हर बार मिले बिना सर्च किए, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें भाई। तो देखिए, ये देखिए, ग्रुप डी पेपर लीक मामला, परीक्षा पास होने पर राम कुमार लेता था डेढ़ से दो लाख रुपए, दो दो लाख में ये पियोन वाली नौकरी अगला देता था। दिल्ली जिला अदालत के लिए ग्रुप डी प्रश्न पत्र लीक मामले में एसटीएफ ने सोमवार को दूसरे के स्थान पर परीक्षा देने वाले आरोपी को गिरफ्तार किया है। ये सिटिंग करवाई जा रही थी भाई। एसटीएफ ने उसे तीन दिन की रिमांड पर लिया है। आरोपी की निशानदेही पर एसटीएफ की टीम दिल्ली में परीक्षा केंद्र से रिकॉर्ड एकत्रित कर इस तरह से दूसरे परीक्षार्थियों की पहचान करेगी। अब तक हुई जांच में खुलासा हुआ है कि दूसरे के स्थान पर परीक्षा देने पर आरोपी डेढ़ से दो लाख रुपए लेता था। मतलब मेरी जगह कोई एग्जाम दूसरा देने गया है, वो डेढ़ से दो लाख रुपए लेता था। आरोपी अब तक बारह परीक्षाएं दे चुका है। मतलब जो स्टिंग करता था वो बंदा बारह परीक्षाएं दे चुका है अब तक। आगे देखिए, अट्ठाईस फरवरी को एक मुर्गी फार्म में दिल्ली जिला अदालत के ग्रुप डी की परीक्षा के प्रश्न पत्र लीक का भंडाफोड़ हुआ था। तो ये खबर कल की है, सोमवार की। तो ये बात है दोस्तों, बहुत बड़ा स्कैम, मतलब आप मान के चल सकते हो कि इसमें बहुत बड़ा स्कैम हुआ है। तो देखते हैं क्या होता है, क्या जांच में आगे क्या होता है। और आगे की एक चीज़ मैं बता दूं, ग्रुप सी का जो ये सी और डी एक ही चीज़ है भाई, पहले तो मैं आपको ये बता दूं, क्योंकि अगर आप जैसे ये ऑफिशियल साइट है जिला कोर्ट की, उस पर जाओगे तो आपको ग्रुप डी से संबंधित जिसमें लिखा हो group Delhi district court group D, ऐसा कोई भी आपको कोई भी नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा, क्योंकि ग्रुप सी और डी एक ही चीज़ है। ये जो न्यूज़ वाले हैं ये इसे सी को डी बोल देते हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है कि सी और डी अलग अलग हों, आप सभी को ये पता होना चाहिए। तो देखते हैं आगे जो सात वाला है उसका कब क्या होगा। और अगर आपने तैयारी स्टार्ट नहीं की है तो तैयारी स्टार्ट कर दो भाई, ये बात है।